चलिए बात करते हैं पेबल कॉस्मोस स्मार्ट वॉच को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कंप्लीट कैसे एक एक फीचर्स यूज़ कर सकते हैं, खुद का फोटो सेट करना, ब्लूटूथ कॉलिंग एंड कंप्लीट इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, सब कुछ इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। सो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर हैं तो चैनल कर दीजिए सब्सक्राइब एंड वीडियो कर दीजिए लाइक। सो चलिए चलते हैं फटाफट देखते हैं कनेक्ट करके कंप्लीट कैसे यूज़ करना है।
सो चलिए बात करते हैं कैसे इस pebble cosmos engage smart watch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कंप्लीट यूज़ करना है। सो, इसका Unboxing and Review वीडियो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से कंप्लीट कैसे कुछ फीचर्स है इसमें क्या क्या देखने के लिए मिल जाता है वहाँ से आप उस वीडियो में देख सकते हैं। एंड एक आपको बता दूँ तो इस बटन को आप प्रेस करके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, इसको प्रेस करने से क्या ओपन होना चाहिए कंप्लीट मैंने उस वीडियो में बताया है। एंड यहाँ से कुछ इस तरीके से क्राउन से आप वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो, क्राउन को प्रेस करके जो आप मेनू में जा सकते हो, मेनू को भी क्राउन से ही कुछ इस तरीके से स्क्रॉल कर सकते हो। एंड कुछ इसमें गेम्स भी देखने के लिए मिल जाता है, इसको आप ऑन ऑफ करने के लिए यूज़ कर सकते हो। एंड इसमें आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है कुछ इस तरीके से। इसके साथ बात करूँ अगर हम स्क्रॉल डाउन करते हैं मैसेजेस वगैरह देख पाओगे, वहीं अगर हम इस साइड अगर करते हैं कुछ इस तरीके से वॉच फेसेस चेंज कर पाओगे। यहाँ से आप स्प्लिट स्क्रीन ओपन कर सकते हो कुछ इस तरीके से। वहीं आप स्क्रॉल अप करते हो तो यहाँ से ब्लूटूथ ऑन ऑफ कर सकते हो, मेनू स्टाइल चेंज कर सकते हो, यहाँ से पासवर्ड आप लगा सकते हो। यहाँ पे इसको ऑन कर दोगे उसके बाद आपको पासवर्ड डालना है, वो पासवर्ड सेट हो जाएगा, तो जब भी आप स्क्रीन ऑन करोगे तो पासवर्ड डालना होगा। यहाँ से और भी फीचर्स जैसे कैलकुलेटर भी यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। कुछ इस तरीके से ये फीचर्स आप यूज़ कर सकते हो। इसी के साथ बात करूँ तो यहाँ से अगर हम सेटिंग में एक बार जाते हैं तो सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से ब्लूटूथ आपको ऑन कर देना है कनेक्ट करने से पहले। राइज टू वेक फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो, साइड बार को ऑन ऑफ कर सकते हो यहाँ से। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से आप वाइब्रेशन को ऑन ऑफ कर सकते हो, यहाँ से आप बटन को सेट कर सकते हो, ये साइड बटन को कस्टमाइज कर सकते हो क्या होना चाहिए। मैंने यहाँ पे टॉर्च सेट करके रखा है। ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो, यहाँ से स्क्रीन कितने सेकंड बाद स्क्रीन ऑफ होना चाहिए वो सेट कर सकते हो। यहाँ से बात करें तो टाइम सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो लैंग्वेज सेट कर सकते हो, पासवर्ड यहाँ सेट कर सकते हो। ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो कुछ इस तरीके से। एंड कितने सेकंड तक, कितने मिनट तक ऑलवेज ऑन रहना चाहिए कितने, वो यहाँ पे आप सेट कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से एस ओ एस आप देख सकते हो, सेट कर सकते हो। यहाँ से shut down reset and factory reset कर सकते हो, अबाउट देख सकते हो। अगर कनेक्शन वगैरह में दिक्कत आए तो एक बार आप रीसेट फैक्ट्री कर लें, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसको यूज़ कर सकते हैं। एंड आप मेनू में देख सकते हो contact, call log, message, sports, steps, sleep and यहाँ पे sanitary, heart rate monitoring, blood pressure monitoring, blood oxygen monitoring, camera control, music control, find my phone, weather update, water reminder, stop watch, calculator, calendar. Calendar इसमें आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से काफ़ी मंथ के, काफ़ी ईयर्स के यहाँ पे जो है आपको एक्चुअल कैलेंडर देखने के लिए मिल जाता है, जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। साथ ही में अलार्म यहाँ पे सेटिंग में जा सकते हो, मेन्यू स्टाइल चेंज कर सकते हो, about, brightness, Q R code reset कर सकते हो, वॉइस असिस्टेंट, ब्रीथ एक्सरसाइज, यहाँ पे तीन गेम्स जो है आपको देखने के लिए मिल जाता है जो कि फन है, टाइम पास के लिए खेल सकते हो। टॉर्च, यहाँ पे आप राइस राइस टू एक फीचर को ऑन ऑफ कर सकते हो। ऑल्सो बात करें तो यहाँ से आप लैंग्वेज, यहाँ पे एक डाइस का कोई गेम वगैरह शायद तक है ये। वहीं बात करें तो यहाँ से वुमेन हेल्थ ट्रैकिंग, यहाँ पे कॉल जो है डायल कर सकते हो, नंबर डायल कर सकते हो। ये कंप्लीट कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। ये सारे फीचर्स इसमें देखने के लिए मिल जाते हैं। वहीं अगर बात करें हम कुछ इस तरीके से अगर हम कैसे कनेक्ट करके कंप्लीट खुद का फोटो एंड ब्लूटूथ कॉलिंग कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो सबसे पहले आपको ये एम टू वेयर करके एप्लीकेशन है, इसको डाउनलोड करना है। देख सकते हैं कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन है एम टू वेयर।
एंड ये देख सकते हो एंड्रॉइड में आपको ये आपको देखने के लिए मिल जाता है करीब 51 एमबी के आसपास। एंड कुछ इस तरीके का एप्लीकेशन है, आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। सो मैंने इंस्टॉल कर लिया है, उसके बाद इसको ओपन करना है, एम टू वेयर ओपन कर लेता हूँ। एंड आपको यहाँ पे एग्री कर देना है, आपको परमिशन मांगेगा वाइल यूजिंग द ऐप कर देना है, यहाँ से ऑलो कर देना है, फिर से ऑलो कर देना है, फिर से ऑलो कर देना है, जो ही परमिशन मांगे यहाँ से ऑलो कर देना है आपको। एंड ध्यान रखना है आपके फ़ोन का ब्लूटूथ जो है वो ऑन रहना चाहिए, ठीक है। तो हमारे फ़ोन का ब्लूटूथ ऑन है। एंड यहाँ पे भी आपके जो स्मार्ट वॉच है यहाँ पे ऊपर करके एंड इसको इसका भी ब्लूटूथ यहाँ से ऑन होना चाहिए। कुछ इस तरीके से ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, ये चीज़ आपका ऑन होना चाहिए तभी जो है कनेक्ट होगा। एंड कुछ इस तरीके से देख सकते हो अभी हम ओपन करते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हो एक पेयर का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से हम पेयर कर सकते हैं इसको। एंड कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा आपके पास, अगर नहीं आएगा तो वो आगे कैसे करना है मैं आपको दिखाता हूँ। सो, कुछ इस तरीके से अभी हम कैंसिल करते हैं। एंड यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिंग पे क्लिक करते हैं, डायरेक्ट लॉगिंग पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे डायरेक्ट लॉगिंग पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके का लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद कुछ इस तरीके से अकाउंट एंड पासवर्ड आएगा। सो इसका स्क्रीनशॉट आपको ले लेना है, यहाँ पे बोल रहा है स्क्रीनशॉट लेने के लिए तो ले लेना है। एंड थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद यहाँ से डिटरमाइन पे क्लिक करना है, उसके बाद फिर से आपको डिटरमाइन पे क्लिक करना है। यहाँ से अपना इन्फॉर्मेशन डाल देना है, निक नेम इसमें कंपलसरी है। सो कोई भी आप फोर डिजिट का यहाँ पे निक नेम डाल देना है। एंड डाल देने के बाद इस पर क्लिक करके फिर से यहाँ पे डिटरमाइन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते कुछ इस तरीके से सेटिंग हो जाएगा। यहाँ पे ट्राई सर्च का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पे यस पे क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से देख सकते हो सर्चिंग स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान रखना ये ब्लूटूथ आपका ऑन होना चाहिए तभी जो है आप कनेक्ट कर पाओगे, वरना प्रॉब्लम आएगा कनेक्ट करने में। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो यहाँ पे एंगेज करके स्मार्ट वॉच आ गया हमारा, एंगेज पे हम क्लिक करेंगे एंड कनेक्टिंग स्टार्ट हो जाएगा। तो अब ब्लूटूथ देखोगे यहाँ पे हमारा पूरा भी वाइट है, तो अभी देख सकते हो ये कनेक्ट हो गया है। अभी प्रोसेस चल रहा है यहाँ पे, लेकिन ये जो है कनेक्ट हो गया है, इसीलिए देख सकते हो हमारा ब्लूटूथ यहाँ पे बिल्कुल ग्रीन हो गया है। लेकिन अभी भी जो है ये ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं हो गया है, मतलब कॉलिंग वगैरह अभी भी हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो कैसे करेंगे आगे देखते हैं। यहाँ पे आपको क्लाउड पर क्लिक करके यहाँ पे आई हैव रीड एंड उसके बाद डिटरमाइन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे गो टू गो सेट पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐसा ऑप्शन आएगा, गो सेट पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ से ऐसा ऑप्शन होगा, यहाँ पे एम टू वेयर करके आपको सिलेक्ट करना है, यहाँ से आपको इसको एनेबल कर देना है, ऑलो कर देना है। इसी के साथ हम बैक आते हैं एंड बैक आने के बाद कुछ इस तरीके का फीचर्स होगा। उसके बाद आपको प्रोफाइल पे जाना है। प्रोफाइल पे जाने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके का ऑप्शन है। तो देख सकते हो अभी भी ये ग्रीन ही है, जबकि ये आधा ग्रीन एंड आधा ब्लू हो जाना चाहिए। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें फ़ोन के ब्लूटूथ में जाना है। अगर ऑटोमेटिक पेयर हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता है तो आपको फ़ोन के ब्लूटूथ में आना है। एंड ब्लूटूथ में आने के बाद यहाँ से आपको सर्च करना है, ठीक है। तो जैसे कि हम देख रहे हैं सर्च हो रहा है, तो देख सकते हो सर्च होके आएगा यहाँ पे एंगेज ऑडियो करके, ठीक है। आपको ध्यान रखना है ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए। अगर फिर भी यहाँ पे ये सर्च पे नहीं आ रहा है तो आपको ऐसे बैक आना है। बैक आने के बाद फिर से आपको ओपन करना है, देखना है ब्लूटूथ ऑन है कि नहीं, ऑन नहीं होगा तो ऑन कर देना है। तो एंगेज ऑडियो करके आएगा, इस पर आपको क्लिक करके पेयर कर लेना है। कुछ इस तरीके से देख सकते हो पेयरिंग हो रहा है। थोड़ा सा हमें वेट करना है, यहाँ पे देख सकते हो पेयर हो रहा है अभी। तो यहाँ पे देख सकते हो एंगेज ऑडियो करके आएगा। आपको ध्यान रखना है आपके स्मार्ट वॉच का ब्लूटूथ ऑन होना चाहिए एंड कुछ इस तरीके से आपको पेयर करना है। तो थोड़ा सा हम वेट कर देख सकते हो ऐसा कुछ आएगा पेयर एंड पेयर पे हमें क्लिक कर देना है। पेयर पे क्लिक करते ही आप देख सकते हो स्मार्ट वॉच पे आधा ग्रीन एंड आधा ब्लू हो चुका है। कुछ इस तरीके से ही आपका ब्लूटूथ आधा ग्रीन एंड आधा ब्लू हो जाना चाहिए, तभी आप कॉलिंग वगैरह का यूज़ कर पाओगे। कुछ इस तरीके से देख सकते हो ब्लूटूथ से कंप्लीट कनेक्ट हो गया है। उसके बाद हमें क्या करना है, फाइंड माई डिवाइस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो देखेंगे हम यहाँ पे, सो देख सकते हैं वाइब्रेट एंड रिंग करेगा आपका स्मार्ट वॉच।
कुछ इस तरीके से साउंड आएगा जैसे कि आप देख सकते हो। इसी के साथ बात करें तो यहाँ से राइज टू वेक फीचर को जो है यहाँ से ऑन ऑफ कर सकते हो। साथ ही बात करें तो यहाँ पे एडिशनल सेटिंग है, यहाँ पे आके यहाँ पे मैसेज रिमाइंडर को यहाँ पे ऑन कर सकते हो, क्या क्या नोटिफिकेशन चाहिए वो यहाँ पे देख सकते हो। अभी हमारा सब कुछ ऑन है, यहाँ से आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। सो अभी एक बार मैं आपको कॉल करके दिखाता हूँ कॉल का नोटिफिकेशन कैसे आता है एंड सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन भी आपको मैं दिखाता हूँ। सो एक बार मैं कॉल करता हूँ एंड कॉल मैंने कर दिया है दूसरे स्मार्टफोन से इस स्मार्टफोन पे एंड देखेंगे कॉल का नोटिफिकेशन कैसे आता है। एंड ठीक है, तो मैंने कॉल कर दिया एंड देख सकते हैं कॉल आ गया है यहाँ पे। एंड यहाँ पे मैंने हाइड करके रखा है क्योंकि यहाँ पे नंबर शो हो रहा है, नेम नहीं शो हो रहा है। सो एक ये इशू इसमें आ रहा है कि यहाँ पे नेम इशू हो रहा है, नंबर इशू हो रहा है। सो इसका एक सॉल्यूशन है, आगे हम देखेंगे एंड वो वर्क सॉल्यूशन वर्क करता है या नहीं। सो यहाँ से आप कॉल को कुछ इस तरीके से रिसीव कर सकते हो एंड रिसीव करके आप बात कर सकते हो स्मार्ट वॉच से ही। एंड यहाँ से जो है वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हो एंड यहाँ से जो आप म्यूट कर सकते हो एंड फिर से यहाँ से जो है रिजेक्ट कर सकते हो। कुछ इस तरीके से कॉलिंग का यूज़ कर सकते हो। एक बार आपको मैं सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन भेज के दिखाता हूँ वो किस तरीके से आप रिसीव कर पाओगे एंड वर्क करता है। सो मैं एक दूसरे व्हाट्सएप से जो है मैं इस स्मार्टफोन के व्हाट्सएप पे मैं एक मैसेज सेंड कर रहा हूँ। सो मैंने मैसेज वहाँ से सेंड कर दिया है एंड जैसे ही मैसेज यहाँ पर रिसीव होगा आप देख पाएंगे। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो मैसेज आएगा। यहाँ पे व्यू पे अगर मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ से आ, आप मैसेज को यहाँ से भी देख सकते हो स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो आप मैसेज को देख सकते हो। सो यहाँ पे देख सकते हो मैंने मैसेज किया subscribe and press bell icon, कुछ इस तरीके से देख सकते हो मैसेज रिसीव हो गया है। यहाँ पे प्रॉपर तरीके से जो मैसेज भेजता है उसका नेम शो करता है बट कॉलिंग के टाइम नहीं शो करता है, वो एक इशू इसमें आ रहा है। कुछ इस तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हो। आगे और सेटिंग्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे रिमोट सेल्फ सेल्फी आप कैमरा कंट्रोल यूज़ कर सकते हो, स्लीप मॉनिटरिंग, यहाँ पे ऑटोमेटिक हार्ट रेट मेजरमेंट जो है ऑन ऑफ कर सकते हो, power saving mode on off कर सकते हो, लैंग्वेज यहाँ से सेट कर सकते हो, twenty four hour time format set कर सकते हो, आप किस हैंड में, किस रिस्ट में, किस हैंड में पहनने वाले हो, राइट या लेफ्ट, वो यहाँ पे आप दे दो, सही रहेगा। फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो एंड यहाँ से डिस्कनेक्ट कर सकते हो। साथ ही बात करें तो बैक आते हैं एंड यहाँ पे एक डायल का ऑप्शन है, ठीक है। डायल वाले ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ से कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा। अगर हम डायल मॉल पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाएंगे जो कि इंटरनेट के थ्रू क्लाउड बेस्ड है, जो कि यहाँ से सेट कर सकते हो। कुछ लाइव वॉच फेसेस भी यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाते हैं एंड कुछ लाइव वॉच फेसेस यहाँ पे जैसे कि इस तरीके का देख सकते हो, वॉच फेसेस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाते हैं। ऑल्सो कुछ इस तरीके का देखने के लिए मिल जाता है। एंड सिंपली यहाँ से भी आप वॉच फेसेस कुछ इस तरीके से जो है सेट कर सकते हो। काफ़ी सारे वॉच फेसेस यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। लाइव भी वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बात करें इसको कैसे सेट करना है तो आपको क्या करना है, सिंपली अगर जिसको भी सेट करना है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गेट the dial पे आपको क्लिक करना है एंड वो जो है सेट होना स्टार्ट हो जाएगा। इसके साथ हम बैक आते हैं एंड बात करते हैं खुद का फोटो कैसे सेट कर सकते हैं। सो यहाँ पे डाई डायल का एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, सिलेक्ट इमेज का ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद सो यहाँ पे हम क्लिक करते हैं सिलेक्ट इमेज पे। उसके बाद कुछ इस तरीके से जो भी फोटो सेट करना है वो सिलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ एंड यहाँ पे कंप्लीटेड पे नीचे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको क्रॉप कर लेना है, एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से। उसके बाद राइट पे क्लिक कर देना है। राइट पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरीके से शो होगा एंड कुछ इस तरीके से आप टाइम को कहाँ रखना चाहते हैं वो यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे टाइम को मुझे यहाँ पे रखना है तो यहाँ रख दूंगा एंड यहाँ से आप टाइम का कलर भी जो है चेंज कर सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे मैं भी वाइट रहने देता हूँ एंड उसके बाद फिर यहाँ पर राइट पे क्लिक कर देना है आपको। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या दिखना चाहिए, अब टाइम के ऊपर क्या दिखना चाहिए, तो मुझे डेट चाहिए तो मैं ऊपर डेट कर दूंगा, नीचे मुझे कुछ नहीं चाहिए तो मैं हाइड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पे आप कलर यहाँ से भी आप चेंज कर सकते हो। अब यहाँ से सिंपली आपको अप्लाई कर देना है। अप्लाई करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे स्टार्ट हो गया है सेट होना। सो यहाँ पे देख सकते हो अभी जो है जीरो परसेंट है एंड ये जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा तो देन जो ये सेट हो जाएगा। सो देख सकते हैं यहाँ पे देखते ही देखते twenty percent, thirty percent and काफ़ी फास्ट, काफ़ी ईजिली कुछ इस तरीके से आप सेट कर पाओगे। अभी हम देखेंगे लाइव हमारे सामने, जैसे ही हंड्रेड परसेंट होगा ये हमारे स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। सो देख सकते हो कुछ इस तरीके से सेट होगा। सो यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पूरा शो हो रहा था बट यहाँ पे थोड़ा सा क्रॉप हो गया है। सो ये एक इशू है इसमें, तो इसको कैसे आपको करना है, तो सिलेक्ट इमेज पे फिर से मैं क्लिक करता हूँ, फिर से मैं इस फोटो को सिलेक्ट करता हूँ एंड यहाँ से प्लीज़ सिलेक्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। सो यहाँ से ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ एंड यहाँ से कंप्लीटेड, ठीक है। उसके बाद क्रॉप करता हूँ, थोड़ा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। सो हमने देखा नीचे इतना नहीं आ रहा था, नीचे इतना जो है नहीं आया था इसमें एडजस्ट होने के बाद भी फ्रेम में, तो थोड़ा सा हम इसको और बड़ा करेंगे कुछ इस तरीके से, नीचे और थोड़ा सा कुछ इस तरीके से हम बड़ा कर देंगे एंड उसके बाद हम इसको सेट करेंगे एंड कुछ इस तरीके से आपको भी सेट करना है। यहाँ से हम राइट पे क्लिक करते हैं एंड उसके बाद फिर से हम राइट पे क्लिक कर देंगे एंड यहाँ से अप्लाई कर देते हैं। एंड अब हम देखेंगे क्या ये हमारे हिसाब से जैसे हमने सेट किया है उस हिसाब से हो रहा है या नहीं। सो ऐसा कुछ इशू, ऐसा कुछ प्रॉब्लम आपके साथ भी आ सकता है, तो कुछ इसी तरीके से आपको एडजस्ट करना है जैसे कि मैंने किया। एंड ये जो है ऐप को भी थोड़ा सा स्मार्ट वॉच को सुधारना चाहिए, जो भी इसका एप्लीकेशन है एंड इसमें ये इशू आ रहा है तो इसको सही करना चाहिए डायल के हिसाब से। सो कुछ इस तरीके से देख सकते हो, फिर भी इसमें इशू आ रहा है। सो ये डायल का बहुत बड़ा एक इशू है। सो आप देख सकते हो हम खुद का फ़ोटो सेट कर रहे हैं तो वो नीचे से क्रॉप हो जा रहा है। अब इसका जो सॉल्यूशन है ये अपडेट के थ्रू, एप्लीकेशन के थ्रू स्मार्ट वॉच कंपनी को पेबल को ही लाना होगा। सो फाइनली देख सकते हो कुछ इस तरीके का ये एक मेजर इशू जो है अभी फेस करना पड़ रहा है इस स्मार्ट वॉच में। एंड इसी के साथ हम आगे अगर बात करें तो यहाँ पे स्क्रीन स्विच कर सकते हो। फ़ोन बुक में यहाँ से कोई भी कॉन्टैक्ट यहाँ पे ऐड टू पे क्लिक करके, यहाँ पे सिलेक्ट पे क्लिक करके कोई भी कॉन्टैक्ट ऐड कर सकते हो जो कि आपके स्मार्ट वॉच पे शो होगा। एंड कुछ इस तरीके से सिंपली जो है आप कंप्लीट इसको यूज़ कर सकते हो। सो ये एक मेजर इशू है डायल का, जैसे कि हम यहाँ पे सेट कर रहे हैं कोई भी फ़ोटो। सो ये एक मुझे सो ये एक इशू वॉच फेसेस का खुद का फ़ोटो सेट करने में यहाँ पे आ रहा है, जो कि पेबल को सही करना चाहिए। बाकी कंप्लीट कुछ इस तरीके से ये आई थिंक फ्यूचर में ये बग सही हो जाएगा। तो कंप्लीट कुछ इस तरीके से आप खुद का फोटो सेट कर सकते हो एंड कंप्लीट कुछ इस तरीके से जो है स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं।
सो, आपने देखा इस स्मार्ट वॉच को कैसे कंप्लीट कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हैं। बाकी कोई भी अगर क्वेश्चन हो तो इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप फॉलो करके मैसेज करके पूछ सकते हैं। एंड आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू, जय हिंद।